JAY STUDY में आपका स्वागत है। आज के इस सेशन के अंतर्गत हम सामान्य हिंदी का अध्याय नंबर पाँच वर्तनी को डिस्कस करेंगे। आइए समझते हैं और आने वाले सभी EXAMS के लिए सौ प्रतिशत वर्तनी को तैयार करेंगे। आज के सेशन में पहले डिटेल करेंगे, उसके बाद पचास महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे वर्तनी से संबंधित। आइए एक बार ध्यान दीजिए। सामान्य परिचय। किसी शब्द को लिखने के लिए हम कतिपय अक्षरों एवं मात्राओं का प्रयोग करते हैं। मात्रा सहित जिन अक्षरों द्वारा हम किसी शब्द को लिखते हैं वे मिलकर उस शब्द की वर्तनी की संज्ञा प्राप्त करते हैं। कोई भी भाषा तब तक शुद्ध नहीं की जा सकती जब तक कि उसमें प्रयुक्त शब्दों की वर्तनी शुद्ध ना हो। वर्तनी अशुद्ध होने की स्थिति में शब्द तो खटकते हैं ही, साथ ही भावों को ठीक ढंग से अभिव्यक्त भी नहीं किया जा सकता और कभी-कभी अर्थ का अनर्थ हो सकता है। उदाहरण के लिए विष्णुवाचक हरि शब्द को हर लिखते हैं तो मंतव्य सर्वथा भिन्न हो जाएगा, क्योंकि हर का अर्थ शिव होता है। इसी प्रकार प्रणाम, प्रणयम, प्रमाण, परिणाम आदि शब्दों के थोड़े से उलटफेर में अर्थ का अनर्थ हो सकता है। एक सज्जन ने प्रस्थान के स्थान पर प्रमाण लिख दिया। बहुत से लोग आशीर्वाद को आशीर्वाद लिख देते हैं, जो कि वर्तनी के अनुसार गलत है। इन चीज़ों को समझने का प्रयास अवश्य करें और ये चीज़ें आपको सिर्फ आप अपनी आंखों से नज़र गाड़ के देखते रहिए और कानों से सुनते रहिए, सभी चीज़ें ऑटोमेटिक ठीक होने लगेंगी। हिंदी भाषा की लिपि नागरी यानी देवनागरी लिपि है। उसकी विशेषता यह है कि इसमें जो बोला जाता है वह लिख दिया जाता है तथा जो लिखा जाता है वही पढ़ा या बोला जाता है। अतः शुद्ध वर्तनी लेख के लिए शुद्ध आचरण अत्यंत आवश्यक है। स्थायी को कुछ अस्थायी बोलते हैं। वर्तन वर्तनी की इस मूल के कारण वक्ता अथवा लेखक का मंतव्य एकदम बाधित हो जाता है। आइए शुद्ध वर्तनी को समझते हैं। लेखन के लिए सर्वप्रथम आवश्यकता है सही उच्चारण। दूसरी आवश्यकता यह है कि हमको वर्तनी लेखन के लिए कुछ सामान्य नियमों का ज्ञान हो। रेफा लगाते समय अक्षर को द्वित किया जाता है। ये था इससे जुड़ा डिटेल, यानी वर्तनी से जुड़ी डिटेल हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ओर मूव करेंगे और वस्तुनिष्ठ प्रश्न को स्टार्ट करने से पहले निर्देशों को पढ़ लीजिए। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, प्रत्येक की वर्तनी के लिए चार विकल्प दिए गए हैं। इनमें से एक विकल्प में शब्द की शुद्ध वर्तनी दी गई है, आपको उस शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। यानी कि तीन अशुद्ध फॉर्मेट में होंगी और क्या होगी, एक शुद्ध होगी। आपको शुद्ध वाली चुननी है। ऑप्शन आ, बा, सा और दा के रूप में है। मैं आपको प्रश्न संख्या के साथ साथ सही आंसर पर टिक करते चलूँगा। आप बहुत ध्यानपूर्वक भली भांति देखते तथा सुनते रहिएगा। प्रश्न संख्या एक, ऑप्शन नंबर दा बिल्कुल सही है, ऊपर लिखित। प्रश्न संख्या दो, ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल सही है, अधपतन। और क्वेश्चन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल सही है, स्वयंत्र। प्रश्न संख्या चार, ऑप्शन नंबर दा बिल्कुल ठीक है, स्रोतस्विनी। प्रश्न संख्या पाँच, ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल ठीक है, पारलौकिक। प्रश्न संख्या छः, ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है, स्वास्थ्य। प्रश्न संख्या सात, ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है, संबंध। प्रश्न संख्या आठ, ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल ठीक है, वयस्क। आइए कुछ और प्रश्नों को कर लेते हैं। प्रश्न संख्या नौ, ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल ठीक है, अक्षौहिणी। आइए प्रश्न संख्या दस की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या दस, ऑप्शन नंबर दा बिल्कुल ठीक है, दृश्य। प्रश्न संख्या ग्यारह, ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है, अनुग्रहित। प्रश्न संख्या बारह, ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल ठीक है, अतिशयोक्ति। दो चीज़ें हो सकती हैं, एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, आप इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, क्योंकि सभी हिंदी भाषी हो और सभी ने हिंदी पढ़ी और पढ़ रहे हैं, तो आप इस चीज़ पे अपनी राय अवश्य दें कि प्रश्न संख्या बारह का ऑप्शन आ होगा या ऑप्शन बा होगा, क्योंकि कभी-कभी गलतियाँ इंसान से ही होती हैं, इसलिए अगर गलती है तो आप पुस्तक में देख के उसे बता दीजिए, और सही है तो भी आप कमेंट करके बता दीजिए। प्रश्न संख्या बारह क्लियर है? मेरे अनुसार जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो ऑप्शन आ दिया गया है, लेकिन अब आपकी राय जानना बाकी है। आइए प्रश्न संख्या तेरह, ऑप्शन नंबर सा संन्यासी बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या चौदह, ऑप्शन नंबर सा आह्लाद बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या पंद्रह, ऑप्शन नंबर बा प्रबंधकर्त्री। प्रश्न संख्या सोलह, सोलह में जो आपको दिया गया है, सोलह में ऑप्शन नंबर सा यानी पारिश्रमिक बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या सत्रह, ऑप्शन नंबर सा ठीक है, दिग्भ्रांत। आइए कुछ और प्रश्नों को डिस्कस कर लेते हैं। प्रश्न संख्या अठारह, ऑप्शन नंबर दा शुद्ध वर्तनी है पूजनीय। प्रश्न संख्या उन्नीस, सही है ऑप्शन नंबर सा निष्कर्षता। प्रश्न संख्या बीस, ऑप्शन नंबर बा ज्योत्सना बिल्कुल शुद्ध वर्तनी है। प्रश्न संख्या इक्कीस, ऑप्शन नंबर सा निष्प्रभ। आपके समय का सदुपयोग करना है, इसलिए चीज़ों को समझते चलें और ध्यान से सुनते चलें।
प्रश्न संख्या बाईस, ऑप्शन नंबर आ सतुपदेश बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या तेईस, ऑप्शन नंबर आ युधिष्ठिर शुद्ध वर्तनी है। प्रश्न संख्या चौबीस, ऑप्शन नंबर सा उदासीनता बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या पच्चीस, ऑप्शन नंबर दा रक्षक बिल्कुल ठीक है। आइए इसी के साथ आगे के निर्देशों का पालन करेंगे। निर्देश हमें दिया गया है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। ये चीज़ें आप समझने का प्रयास करना, कभी भी जल्दबाजी में मत करना। कुछ जल्दबाजी का किया हुआ काम भूतों का होता है। आप भूत नहीं, आप वर्तमान में एक जी रहे हैं और आप एक कॉम्पिटिटर हैं। आपको किसी भी प्रकार की जल्दबाजी नहीं, धैर्य रख के चलना होगा, ये चीज़ ध्यान रखिए। प्रश्न संख्या छब्बीस, ऑप्शन नंबर सात दैहिक बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या सत्ताईस, पूजनीय ऑप्शन नंबर सात बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर सात मृत्युंजय बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या उनतीस, ऑप्शन नंबर वन निदर्शन बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या तीस, ऑप्शन नंबर बा परीक्षा बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या इकतीस, ऑप्शन नंबर बा अस्पर्शता बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या बत्तीस, ऑप्शन नंबर आ क्यारी बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या तैंतीस, ऑप्शन नंबर सात संस्कृत बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है। प्रश्न संख्या चौंतीस, ऑप्शन नंबर बा प्रतिष्ठा बिल्कुल ठीक लिखा है। प्रश्न संख्या पैंतीस, पैंतीस में अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल ठीक है, उत्सव। आइए और प्रश्नों को डिस्कस कर लेते हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस, ऑप्शन नंबर दा बिल्कुल ठीक है, शताब्दी। प्रश्न संख्या सैंतीस, ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है, अंतर्देशीय। प्रश्न संख्या अड़तीस, ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है, त्रिदोष। प्रश्न संख्या उनतालीस, ऑप्शन नंबर दा बिल्कुल ठीक है, प्रबुद्ध। प्रश्न संख्या चालीस, ऑप्शन नंबर सा सही होना चाहिए, लेकिन यह दा लिखा हुआ है। तो आपके लिए दो प्रश्न है, आपको अपनी कसम है, अगर आप प्रश्न संख्या बारह और प्रश्न संख्या चालीस का सही आंसर लिख के ना भेजें, अगर वास्तव में कॉम्पिटिटर हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर भेजेंगे। अदरवाइज़ भैया JAY STUDY पे मत आना, दोबारा कभी भी कोई वीडियो देखने आप चुपचाप अपने घर जाके बैठ जाओ। समझ में आ रहा है ना? वैसे आपकी इच्छा है, आप जो करोगे वो भरोगे। मैं आपको दो क्वेश्चन दे रहा हूँ, आप इन दोनों क्वेश्चंस का सही सही आंसर दे देना। इसलिए आइए प्रश्न संख्या इकतालीस, सही आंसर है ऑप्शन नंबर दा यानी कृपा। प्रश्न संख्या बयालीस, ऑप्शन नंबर सात द्वंद्व बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या तैंतालीस की अगर बात करें तो तैंतालीस में अन्वेषण होता है, अन्वेषण ऑप्शन नंबर आ में बिल्कुल ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। प्रश्न संख्या चवालीस, आपका ऑप्शन नंबर सात कुरीति बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या पैंतालीस, ऑप्शन नंबर सात कुमुदनी बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या छियालीस, प्रतिवादी ऑप्शन आ बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या सैंतालीस, ऑप्शन नंबर आ तरुण बिल्कुल ठीक है वर्तनी के अनुसार भाई। प्रश्न संख्या अड़तालीस, ऑप्शन आ बिल्कुल ठीक है वर्तनी के अनुसार। प्रश्न संख्या उनचास, ये चीज़ जहाँ भी आपका ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल ठीक है। प्रश्न संख्या पचास, ऑप्शन दा यानी औद्योगिकीकरण बिल्कुल ठीक है। ये था वर्तनी से जुड़ा सेशन। सामान्य हिंदी के तहत, सामान्य हिंदी के तहत हमने वर्तनी का एक सेशन कंप्लीट कर लिया है। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको वर्तनी बहुत भली भांति से समझ में आ गई होगी और आप कभी भी शुद्ध तथा अशुद्ध वर्तनियों का चयन कर सकेंगे। तो आने वाले सेशन के लिए लगातार बने रहें। दोस्तों के साथ प्रत्येक वीडियो को या लाइव सेशन को शेयर अवश्य कर दिया जाएगा, कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप शेयर नहीं करेंगे तो आपकी केयर कौन करेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। क्योंकि सभी चीज़ें आपसे हम और हमसे आप ही बने हैं, तो इसलिए आपको हमारा ख्याल रखना होगा और हमें आपके लिए, आपके ख्याल के लिए, आपको एक सफल इंसान बनाने के लिए रेगुलर सेशन भी प्रोवाइड कराने होंगे। कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है कि 18 से 20 घंटे में एक-एक सेशन डिज़ाइन होता है, इसलिए परेशान ना हो, शेयर ज़रूर कर दें। तो नेक्स्ट सेशन में एक बार फिर से जुड़ेंगे। Thank you for watching this session.